आपके साथ आपका बच्चा भी अभी अपने जन के लिए तयारी कर रहा है। इस महिने में आपको आपके बच्चे का पेट में हिलना और पेट गट होनी के जैसा लगना शुरू होता है। आपका नन्ना को सारे स्टिमिलय याने उटेजनों का एहसास भी हो रहा है। अब तो आपकी शिशू 1.8 केजी और 19 इंच लंबा हो गया है। मास्तिष्ट का विकास हो रहा है। अब गरबाश्रे के अंदर आपका बच्चा अपने सर नीचे के स्थिती में बस गया है। इस माह के दवरान सभी लक्षिन जो आपको पहले कुछ महिनों में परेशान कर रहा था वह सब वापस आता है। ज्यादा बार मूद्रवे सर्जिन, स्तनों में दर्द और तकान, असिडिटी यानी आमलता इस महिने में ज्यादा होता है। ज्याद ज्यादा झाल झाल